मेरे साथ बोलिये बारत मता की क्या है क्यूं भई हर्याना वालों की आवाज को क्या होगा है ऐसी आवाज नहीं चलेगी मोदी जी तक आवाज जानी चाहिए कि हर्याना में फिर से दस की दस सिटिये पर कमल खिलने वाला है मेरे साथ दोनों हाथ उड़ाओ सभी लोग पिज़े तक उड़ाए दोनों हाथ विज़ाए के संकल्प की मुट्टी भिज़े और प्रचन वाद से बोलिये बारत मता की बारत मता की मांच उपर उपस्तेद बोलो जय स्री राम मांच पर उपस्तित हर्याना के सनमान्यय मुख्यमंत्री श्रीमान मनोवलाल खटर जी हमारे प्रदेश बारतिय जन्ता पार्टी के द्यक्स औरे मेरे मित्र श्रीमान दन्कर जी हमारे गुरू मंत्री श्रीमान अनिल वीज जी श्री गजेंद्र सेखावत जी त्रिपूरा के पूर्व मुख्यमंत्री और हर्याना के प्रभारी बाई वीपलव देव जी श्री कवर पाल गुर्जर जी रंजी सिंग चोटाला जी ओम प्रकावत श्री सुभास बराला जी मेरे साथ दिल्ली से आये हैं सिर्शाजी खड़े हो जाईए मजिंदर सिंग सिर्शाजी जो यहां के हैं दिल्ली भाजपा के बड़े नेता है ताली बड़ा हो सिर्शाज के लिए सभी लोग और आज मंच पर बेटे हुए मंत्री गण विदायक गण संसद गण हमारी बेहन जो यहां से लोग प्रियस संसद है और आज सुनिता बेहन के साथ बेठे हुए सारे संसद महोदए और आज की सभा में यहां पर उपस्तित प्यारे भाईयों बेहनों माताओं और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार सबसे पहले हर्याना की पवित्र भूमी जहां गीता की रचना करने के लिए स्री कुष्ण ने जिस भूमी को तै किया वो हर्याना की भूमी को प्रणाम करकर मेरी बात की सुरूवात करना चाहता हूं मैं अभी अभी गुरुद्वारा चिला साब में मत्था टेक कराया जहां सुयम प्रथम गुरु नानक देवजी माराज 40 दिन तक रहे और दसम पिता ने भी जहां जब पंजाब छोड़ा तो यही पर निवास किया यह पवित्र गुरुद्वारा और इस भूमी को मैं प्रण करता हूं मित्रों है मैं जब भी आता हूं हरियाना तब हमेशा इस बात को याद करता हूं है कि जब जब भी डेश पर संकट आया तो यह पंजाब भूमी ने चटान बनकर देश के दुश्मनों के सिने चल्ली कर दिये अपना रक्त बहा कर माँ भारती को हमेशा के लिए सुरक्सीत रखा। मैं वो हर्याना की विरांगना माताओं को भी प्रणाम करता हूँ जिनोंने देश को एक नई अनेक बलिदानी बेटे दिये और हस्ते हस्ते अपने बेटे को भारत मा की सुरक्सा के लिए समर्पीत कर दिया मैं वो माताओं को भी प्रणाम करना चाहता हूँ यह हर्याना खिलाडियों की भुमी है देश को अगर मैडल मिलता है तो हर तीसरा खिलाडी हर्याना से होता है यहाँ जब खेलों की सुरुआत हुई मैंने मनोहलाल जी को कहा मनोहलाल जी जरा दिल बड़ा करकर यह धाकड खिलाडियों के लिए करिये और मनोहलाल जी ने भी नौ साल में खिलाडियों के लिए धेर सारी योदना एजाहरी की है और हरियाना का किसान देश में कहीं भी अकाल पड़े धान नहो गेहू नहो अनाज नहो तो वो अनाज जो जाता है मेरे पंजाब हरियाना से ही जाता है वो किसानों को भी मैं प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहता हूँ मित्रो आज जो कारेकरम है विसाल जन सबा है मैं अभी गुर्दासपुर से आया अज सीरसा हूँ देश बर में भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं के दोरे लगे हैं नौ साल तक नरेंद्र मोदी जी ने जो भारत की सेवा करने का प्रयास किया है और आपने विशेशकर हर्याना वालों ने दो दो बार सभी की सभी सीटे भारतिय जनता पार्टी में जोली में डाल कर मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाया इसलिए मैं हरेन्या की जंता का यहां से धन्यवाद करने आया हूँ मित्व ये नौ साल देश के इतियास में सुवन अप्सरो संकीत होने वाले नौ साल पहले का भारत याद करिये बारा लाग करोड के गपले घोटाले ब्रश्टाचार एक कॉंग्रेस पार्टी ने किया था ये नौ साल में हमारे विरोधी भी नरेंद्रम मोदी जी पर ब्रश्टाचार का कोई आरोप नहीं लगा सकते मोदी जी ने पारदर्सी तरीके से सरकार चलाई है नौ साल पहले आए दिन पाकिस्तान से आतंकवादी घुशकर हमारे जवानों के सर काटकर ले जाते थे कभी कभी तो पैरों से उसको अपमानित करते थे मगर ए मनमोहन सरकार सोनिया सरकार उप नहीं करती थी दस साल साशन रहा देश की कानुन और व्योस्ता और सुरत्सा दोनों चर्मर आ गई थी मोदी जी प्रदान मंत्री बने पाकिस्तान को आदत जो लग गई थी उसने फिर से प्रयास किया उरी पर हमला किया पुल्वामा में हमला किया मगर वो भूल गए कि इस बार मोनी बाबा मनमोहन की सरकार नहीं है नरेंद्र मोदी की सरकार है दसी दिन के अंदर पाकिस्तान के घर में घुशकर सर्जीकल स्ट्राइक और एर्श्ट्राइक करकर अतंकवादियों के पढ़ चल्दे उडाने का काम देश के प्रदान मंत्री के ओडर पर हमारे सेना के जवान होने यह नो साल में नरेंद्र मोदी जी ने देश को सुरक्षित किया है इन नौ साल में नरेंद्र मोदी जी ने देश के घुवरव को आसमान तक उँचा उठाने का काम किया है इनो साल में पूरी दुनिया कोई भी इश्यू हो भारत क्या बोलता है इसकी राह देखती है गवरव भारत को दिलाने का काम हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने किया है अभी अभी युक्रेन और रस्या के बीच में युद्ध हुआ हमारे बच्चे वहां फसे थे हजारों बच्चे फसे थे उनके माबाप की जान तलवे पड़ लग गई थे हम सब चिंटी थी मोधी जी ने रस्या और युक्रेन के रास्ट्राद्यक्षों को फौन किया तीन द उन्हों देशों ने युद्ध बंद किया और हमारे सारे बच्चे सुरक्सीद भारत वापीस आ गए लिए यह बताता है कि दुनिया में मोधी जी के सासन में भारत की पूछ आगे बढ़ी है नौ साल में मोधी जी ने देश के गरीबों को एक नई आसा देने का काम किया है हर गरीब को घर हर गरीब के घर में गेस हर गरीब के घर में नल से जल हर गरीब के पांच लग तक का अरोग्य का पूरी जिन्दा हर गरीब को प्रती व्यक्ति प्रती महा पांच किलो अनाज और इसके साथ साथ गेस की सिलिंडर और मैं आपको पुछना चाहता हूँ हजार की संख्या में आप बेठे हैं मुझे बताईए भई कोवीड का दोनों टिका सबका लग गया है या नहीं लग गया है हाथ उपर करिये तो लग गया ना 25 पैसा भी देना पड़ा है कोवीड जैसी महामारी में पूरी दुनिया अश्चरे चकीत है भारत ने 130 करोड लोगों को दोनों टिके लगा कर कोवीड से सुरक्सीत करने का काम देश के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने किया है मताओ भाईयों बैनों कोवीड के वक्त भी ए पॉलिटिक्स नहीं छोट राहूल बाबा ने कहा कि कोवीड का टिका तो मोधी टिका है मत लगाईयों मगर किसी ने नहीं सुनी उनकी सबने टिका लगाया अंत में वो भी एक दिन रात को अंधिरे में टिका लगा कर आ गए मित्रो जो कॉंग्रेस पार्टी ब्रश्टाचार कर रही थी जो देश को सुरक्सित नहीं रखवाई थी उसने कोवीड जैसी महामारी के समय भी राहूल बाबा एंड कंपनी ने पॉलिटिक्स करना नहीं छोगी यह मोधी जी के नौ साल भारत गवरव के नौ साल है मोधी जी के नौ साल गरीब कल्यान के नौ साल है और मोधी जी के नौ साल भारत के उसकर्श के नौ साल है मित्रो आज कोवीड के बाद पूरी दुनिया मंदी के चपेटे में है उस वक भारत के अंदर मोधी जी की नित्यों के कारण मंदी दस्तक नहीं दे पाई है यह हमारे लिए बहुत बड़ी बात है मित्रो आज नरेंद्र मोदी जी के नेत्रुतों में भारत आगे बड़ा है मोबाईल का सबसे बड़ा दूसरा उत्पादक बना ओटो मोबाईल का तीसरे नंबर का उत्पादक बना और स्टिल का सबसे बड़ा उत्पादक बना है अभी अभी मोदी जी जी सेवन की बैठक में गए कोई प्रदान मंत्री उनके ओटोग्राफ मागता था कोई राश्ट्रा ध्यक्षिन से अपॉन्मेंट मागता था और आफ्रीका गए तो किसी किसी ने तो पेर छुकर आसिरव बाद भी दिये मित्रो यह जो सन्मान के सन्मान नरेंद्र मोदी जी को मिला है वो नरेंद्र मोदी जी का सन्मान नहीं यह भारतिय जन्ता पार्टी का सन्मान नहीं यह सन्मान जो नरेंद्र मोदी जी को मिल रहा है वीदोस्व में मोदी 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 के नारे ल 230 करोड की जनता के सनमान के नारे मोदी जी ने दुनिया में भारत को आगे बढ़ा है किसानों के कल्यान की बात हुडा साथ करते हैं हुडा साथ को मैं चैलेंग देने आये हूं सिर्शा की भूमी पर हुडा साथ 10 साल आपकी सरकार चली कितना धान कितना गेहु खरीदा किसी राजाओ आप सबसे जादा भान सबसे जादा गेहु अगर किसी नेहीं खरीदा है तो नरेंद्र मोधी जिने खरएदा है मित्रो नरेंद्र मोधी जी सेल अ 되고 2023 में 207 लाग मेट्रिक टन गेहू खरीदा और धान 345 लाग मेट्रिक टन करा सिर्फ इस वर्स में ही 47,000 करोड रुपे का गेहू खरीदने का काम हुआ है और अब चेक भी आपके एकाउंट में सिधा ही जमा हो जाता है भैया बीच में कोई विचोलिया नहीं आता है हुडा साब आपकी सरकार अनेट साल रही कभी 6,000 रूपया किसान को सिधा नहीं बेजा हमारे मनोहर लाल जी ने बावांतर योदना लाई आप कई साल मुख्यमंत्री बने बावांतर योदना नहीं लाए किसानों को क्रॉप परिवेर्तन के लिए भी आपने कभी कोई काम नह भी किया कित्रों कि यह पूडा सरकार जो थी यह 3D की 6,000 तृ टी का मतलब है एक क्यार दर्बारी, अपनें दर्बार्यों की सरकार थी दूसरा दी डामाद की सरकार थी, कौन सा दामाद समझ रहे हो ना ? अरे समझ रहे हो या नहीं समझ रहे हो दिल्य के दामाद की बात करा आउं समझ रहे हो न एक दर्बारी एक टापाद और तीसरे डीलरों की सरकार थी मनहलाल जी ने तीनों डी को समाफ्ट कर दिया है मित्रों मनोहलाल खटर एक प्रकार से पहले पूरे हर्याना के मुख्यमंत्री थे पहले मुख्यमंत्री जो होता था वो सिर्फ रोहतक का होता था रोहतक के अलावे किसी की चिंता नहीं करता था भारतिय जंता पार्टी की सरकार बनने के बाद मोदी जी की सारी योदनाओं को मनोहलाल जी ने जमिन पर पहुँचाया और पूरे हर्याने का विकास करने का काम हमने किया है और हर वर्का हमने विकास किया है हर्याना का धाकर जवान धाकर किसान और धाकर खिलाडी ये तीनों देश की जान है मित्रो और हर्याना देश का सबसे बड़ा बासमती चावल निर्यात करने वाला राज्य ये नौ साल में बना देश का सबसे पहला कैरोसिन मुक्त राज्य बना देश का सबसे पहला पड़ी लिखी पंचाएतों वाले राज्य बना देश का सबसे पहला ODS प्लस राज्य बना और हर्याना की विकास दर 2015 से 22 तक 6 प्रतिसत से ज्यादा रही है मित्रो एट डबल एंजिन की जो सरकार है उपर मोदी जी और नीचे मनोहर जी उन्होंने हर्याना के विकास में कुछ नहीं छूड़ा 2019 से अब तक 5.22 बिलियन डॉलर का फॉरेन का निवेस मिला है 400 फॉर्चुन कंपनियों के कार्यालय गुरू ग्राम हर्याना में है और देश में दो गाड़ी बनती है मेरी बाद ध्यान से सुनना सिरसावलो देश में दो गाड़ी बनती है तो इसमें से एक गाड़ी मेरे हर्याना से बन कर देश में जाती है 50 प्रतिसत गाड़ियां हर्याना से बनती है आज मैं जब यहां आया हूँ तब चोधरी देविलाल जो क्यों भी जरूर याद करना चाहता हूँ देविलाल जी ने हरियाना के किसानों के लिए धेर सारे सपने देखे थे और किसी ने तो पुरे नहीं किये हमारे नरेंद्र मोदी जी ने इसको पूरा करने का काम किया है मित्रो हड्याना नसे का सिकार बन रहा है मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ देश का प्रदान मंत्री नरेंद्र मूदी जी इस बात से बहुत चिंतित है और उन्होंने भारत सरकार के गुरू मंत्रा लेके सामने एक लक्स रखा है कि कुछी समय में भारत नसा मुक्त होना चाहिए और यह अभ्यान हरियाना में चालू हो गया है मित्रो सीरिसा में भी ये नो साल में बहुत कुछ हुआ है 1513 करोड उपे का किसानों को विमा का क्लेम दिया है हमने राष्टपती द्रवपती मुरुदू ने 22 एकड़ भुमी पर 1000 करोड के साथ मेडिकल कॉनेज की आधारसिया रखी सीरिसा फतेयाबाद मार का निर्मान चल रहा है कई नए फूल बन रहे हैं सीरिसा के तेजा खेडा आसा खेडा और चोटाला की जमिन पर मेगा फूड पार्क बन रहे हैं सीरिसा में एक नए जल उपचार सैंत्र का निर्मान हुआ है और सवर उर्जा केंद्र भी गुजरात में बन रहे हैं सीरिसा में बन रहे हैं मित्रो एक consistency में इतना सारा विकास कभी पर नहीं हुआ सुनिता दुगल हमेशा भारत सरकार के मंत्रियों के पास आपके सवालों को लेकर जगडा भी कर लेती है और घिड़ घिड़ा भी लेती है एक तालिस उनिता बेन के लिए बजा दिजिए सभी लोग मित्रो एफाल जी हमेशा कॉंग्रेस की बात करते हैं मैं हुडा जी को पुछने आए हूं हुडा माराज हिसाब लेकर घर्याना की जंता को दो कि आपके सासन में कॉंग्रेस के सासन में उपर नीचे दोनों आपकी सरकारे थी आपने हरियाना को क्या दिया मैं आपको कहता हूं कॉंग्रेस की सरकार थी तब 2004 से 14 तक हरियाना को डिवेलिशन और ग्रांटीन एड के कूल मिलाकर 40,000 करोड उपिया दिया था कितला दिया था बैजरा बोलो तो 40,000 करोड और नरेंद्र मोदी जी ने 40,000 करोड से बढ़ा कर 1,30,000 करोड उपिया देने का काम किया है एक लाग तीस अजार करोड उपिया और वो हमारा ही सब मांते हैं मित्रो हमने 1400 किलोमीटर नए नेस्तल हाइवे बनाए सत्रा नए राष्टिय राजमार्ग हरियाना में गोशिट किये 20,000 करोड उपिये से आर्थिक गलियारे की योजना बनाई बारा हजार एक सो पचास करोड की लागत से सबसे बड़े गुरूर गुराम पलवल नुजिलो से गुजरने वाले एक्सप्रेस वे को बनाया चार हजार करोड की लागत से कुंडली माने सर पलवल एक्सप्रेस वे का उत्खाटन हो चुका है और इसके साथ साथ 11,000 करोड की लागत से खरखोदा में 10 लाक वहन की प्रती साल शमता रखने वाली मानूती का विस्तारी करण कारेक्रम हुआ कई सारी संस्ताय दी, कैंसर राष्ट्रिय कैंसर इंस्टिट्यूट, 710 बेड, 181 भूमी पर, श्रीकुरुष्ण आयूश विश्विद्याले, भारतिय सुचना प्रधोगी की संस्तान सोनेपत, एनाईडी हरियाना, डेर सारी संस्ताय दी और मित्रो, 20 लाख किसानों को हर साल 6,000 रूपया मिल रहा है, जल जीवन मिशन, 30 लाख लोगों के घर में नल से जल पहुचा है, आयूशमान भारत के लाबार्धी, 82 लाख है, साड़े साट लाख सोचाले बन चुके हैं, एक पॉइंट टीस, एक करोड टीस लाख लोगों को फ्री अप कॉस्ट प्रती विक्ती 5 किलो अनाज मिल रहा है, प्रधान मंत्री आवास योधना के टोटल 75,000 से ज्यादा घर बने हैं, और धेर सारे काम किये हैं, अन्त में मैं एक ही बात कहरना चाहता हूं सिरसावालो, आप मुझे बताओ, एक कस्मीर जो है, वो हमारा है या नहीं, जोर चे बोलो भई, कस्मीर हमारा है या नहीं है, दारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी, अब तक किसी ने काम नहीं किया, मोदी जी को आपने 10 की 10 स पीटे दे दी, फिर से प्रदान मंत्री बने, पांच मई 2019 को एक ही जटके से धारा 370 को मोदी जी ने समाप्त करकर हमेशा के लिए कस्मीर को हमारा कर दिया, औरे कॉंग्रेस वाले कहते थे, मत करिये, मत करिये, मैंने पुछा राहुल बाबा को क्यों न करे, तो कह कास्मीर में खुन की नद्या बह जाएगी, राहुल बाबा खुन की नदी छोड़ो, किसी की कंकर चलाने की भी हिम्मत नहीं हुई है, इन नरेंद्र मोदी सरकार, माताओ भाईयो बेनो, हर्याना के आसिरवाद से, आपने दो-दो बार मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाया है, 2024 में भारतिय जनता पार्टी के कारेकता आपके पास आएंगे, हाद जोड़ कर आपका असिरवाद मागेंगे, मैं भी आज हर्याना की जनता को अपील करकर जाता हूँ, कि फिर से एक बार, दस की दस सिटे, मोदी जी की जोली में डालिये, और देश को दुनिया में नंबर एक बनाने के लिए 2024 में मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाऊगे, मुझे बताओ, 2024 में मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाऊगे क्या? अरे जोड से बोलो बनाओगे बाजपस सरकार बनाओगे तीन सो से ज़्यादा सिटों के साथ बनाओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ मुट्टी भीचे और प्रचन्द वाद से बोलिए भारत मता की भारत मता की वंदे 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 आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार